हेलो गाइस, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ double decker sandwich की recipe. So let's begin with the recipe. इसके लिए सबसे पहले मैंने ले लिए हैं दो ब्रेड के स्लाइसेस। आप चाहें तो इसके एजेस कट भी कर सकते हैं या फिर चाहे तो इसे राउंड शेप में भी कट कर सकते हैं। और फिर सबसे पहले मैं यूज़ करूँगी Cremica brand की थाउजेंड आइलैंड की स्प्रेड। इसमें अच्छे से स्प्रेड कर दूँगी ब्रेड स्लाइस के ऊपर। और ये ब्रांड बचपन से ही one of the favourite brand रहा है मेरा, फिर चाहे वो बिस्किट्स हो या केचप हो या फिर कोई और प्रोडक्ट। नेक्स्ट मैं इसे लेयर करूँगी टमेटोज़ के साथ में। आप चाहें तो कोई और वेजिटेबल भी ले सकते हैं। एंड टमेटो के साथ मैं यहाँ पे यूज़ करी हूँ बॉइल्ड पटेटोज़ यानी आलू। अब यहाँ पे मैंने एक लेयर वेजिटेबल्स की स्प्रेड कर ली है अच्छी से। अब उसके बाद मैं लूँगी नेक्स्ट ब्रेड का स्लाइस और उस पर मैं स्प्रेड करूँगी Cremica brand की पुदीना चटनी। क्रेमिका की पुदीना चटनी आती है एक परफेक्ट कंसिस्टेंसी के साथ में एंड परफेक्ट फ्लेवर के साथ में। और इसे अच्छे से ब्रेड की स्लाइस पे स्प्रेड करने के बाद में इसे रखना होगा हमें वेजिटेबल्स की लेयर के ऊपर। इसके बाद नेक्स्ट ब्रेड के टॉप स्लाइस के ऊपर मैं स्प्रेड करूँगी क्रेमिका की टमाटो केचप। और Cremica brand के और प्रोडक्ट्स के बारे में जानने के लिए आप चेकआउट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स। और इसके साथ ही मैंने केचप को अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। नेक्स्ट मैं इस पर लेयर करूँगी और वेजिटेबल्स को। और उसमें सबसे पहले मैं ले रही हूँ अनियन यानी प्याज, कैप्सिकम यानी शिमला मिर्च एंड थोड़े से और टमेटोज़। और बस इसके बाद में मैं स्प्रेड करूँगी थोड़ा सा चीज़। आप यहाँ पे मोज़रेला या फिर प्रोसेस चीज़ का कॉम्बिनेशन भी ले सकते हैं या फिर कोई एक चीज़ भी ले सकते हैं। अब चीज़ स्प्रेड करने के बाद बारी आती है इसे बेक करने की, जिसके लिए मैंने माइक्रोवेव को ऑलरेडी प्री हीट कर लिया था और इसे बेक करूँगी कम से कम फाइव टू सिक्स मिनट्स के लिए। और आप चाहें तो इसे गैस पे भी बेक कर सकते हैं, जिस तरीके से आप केक बेक करते हैं, बस टाइमिंग थोड़ा कम हो जाएगा। एंड उसी के साथ बनके तैयार है हमारी आज की recipe. So don't forget to subscribe my channel and thanks for watching my video.